Hello friends, YouTube channel AMACclasses के इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं ideal का कुछ example बताऊंगा लेकिन example बताने के पहले ideal का definition के बारे में discuss करूँगा ऐसे previous वीडियो में ideal का definition और उससे related concept को बता चुका हूँ, आप उसको देख सकते हैं link description में मिल जाएगा लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं थोड़ा सा discuss करता हूँ ideal का definition उसके बाद पर example पर आँगा लेकिन friends आप सभी से request है कि आप यदि मेरे चैनल में पहली बार आए हैं या मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किये हैं तो सबसे पहले subscribe कर लिजे और bell icon को भी on कर लिजे ताकि latest वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचते रहें यदि वीडियो पसंद आता है तो आप जरूर लाइक किजिएगा और अपने friends के साथ share किजिएगा कमेंट करके आप यह भी बताईएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं ideal किसको कहते हैं यहां पर हम लोग एक रिंग लेते हैं और इस रिंग का यह रिंग जो है वह उसमें दो binary operation है मान लेते हैं addition और multiplication यह दो binary operation है इस रिंग का एक non empty subset हम लोग लेते हैं I I जो है वो एक non empty subset है अब इसी I को कहेंगे ideal तो उस ideal में दो ideal होता है एक left ideal होता है और एक right ideal होता है तो इसी I को हम लोग कहेंगे left ideal left ideal कब कहेंगे अगर वो दो condition satisfy करें दो कौन सा condition है कि अगर A और B आई का member है तो A मानस B भी आई का member होना चाहिए अगर A और B कोई भी दो element I का ले लेते हैं तो दोनों का जो difference है वो भी I का member होना चाहिए पहला condition है अगर ये condition satisfy कर जाता है तो I plus एक subgroup हो जाएगा किसका subgroup होगा R plus का क्योंकि R ring है तो addition के respect में ये एक abelion group होता है और अगर ये condition I satisfy कर रहा है तो I plus जो है I एक subgroup हो जाएगा addition के respect में R plus का तो I जो है वो subgroup होना चाहिए R का with respect to addition first condition से ये पता चलता है और second condition में क्या कहता है कि अगर R ring का कोई भी member ले ले एक कोई भी I का member ले ले लेते हैं I जो non-emptive subset R का उसका कोई भी element A ले ले लेते हैं R ring का member ले लेते हैं तो R into A होना चाहिए I का member R जो है वो left side म multiply कर रहे हैं I के member के साथ left side में अगरा ring के member को multiply कर दें तो वो product भी I का member होना चाहिए अगर ये दो condition satisfy करता I तो इस I को हम लोग कहते हैं left ideal और right ideal में क्या होता है right ideal में थोड़ा सा change होता है ये जो left side हम लोग multiply कियें left side नहीं multiply करते हैं बलके right side multiply करते हैं A into R ये अगर I का member हो जाए तो इसको हम लोग कहेंगे right ideal उस समय इसको हम लोग कहते हैं right ideal और अगर दोनों condition satisfy करें दोनों condition means क्या हुआ कि A into R और R into A अगर दोनों I का member हो तो left या right word नहीं लिखते हैं सिर्फ वैसे case में हम लोग कहते हैं ideal तो ideal क्या होता है ideal ring का एक non empty subset होता है जिसमें से दो condition satisfy हो जाए दो condition जो मैं अभी बता रहते हैं यहाँ पर अगर वो condition satisfy हो जाए तो उसको हम लोग ideal कहेंगे ideal में यह दोनों होना चाहिए I का member और left ideal में यह वाला सिर्फ होना चाहिए और right ideal में यह वाला सिर्फ होना चाहिए तो अब चलिए example के वारे में देखते हैं कि यहाँ पर ideal का example मै यहाँ पर मैं कुछ example को discuss करूंगा आज तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक रिंग ले रहे हैं और कैसा रिंग है यह matrix है टू बाइट्यू और का यह स्क्वार मेट्रिक्स है सिकेंड और का एबी सीडी जो है वह इंटीजर्स है यह जेट का मिमबर्स है तो य यह matrix का सेट मैट्रिक्स एडिटिशन के रिस्पेक्ट में और मैट्रिक्स मृल्टिपलिकेशन के रिसपेक्ट में एक half ring होता है तो और यह जो हो गया का है सब्सेट लेना है तो यहां पर एक subset ले रहे हैं कैसा matrix का set बना रहे हैं यहां पर देखिए first column में A और B और second column 00 है मतलब first column में कोई भी integer रख सकते हैं A B जो है वो integers है और first column में कोई भी integer रख सकते हैं लेकिन second column में 0 ही होना चाहिए तो यहां पर 2 by 2 order का सारा matrix था जिसका element integers था और यहां पर भी 2 by 2 order का ही matrix है इस collection में लेकिन इसका second column fix है second column 0 होना चाहिए first column में कोई भी integer है तो यह जो है वो इसी का subset बन जाएगा क्योंकि 2 by 2 order का matrix है और इसका सारा element जो है वो integers ही है तो यह I इसका subset हो गया अब दिखाना है कि this subset so that I is a left ideal of R यह जो है R का left ideal होगा but not your right ideal of R यह left ideal तो होगा लेकिन right ideal नहीं होगा कैसे दिखाएंगे जड़ा इसके बारे में समझेए सबसे पहले हम लोग यहां पर इसका solution के बारे मैं लिख रहा हूँ सबसे पहले अगर I की बात करें तो I है क्या I जो है वो 2 by 2 order के matrix का set है जिसका second column 00 है और first column में जो element है वो integers है यह Z का member है अब जड़ा देखिए इसमें किस तरीके का आएगा जैसे 2, 3, 00 यह इसका member हो जाएगा यह R का भी member है क्योंकि 2 by 2 order का member है और 2 by 2 order का matrix है और इसका element जो है वो सभी integers है यह अगर हम लोग ऐसा लिखे है मानस 2, 3, 00 यह भी इसका member हो जागा क्योंकि second column fix है second column 0 होना चाहिए first column में कोई भी integer हो सकता है first column में 00 भी हो सकता है यह भी first column में 00 यह भी integer है मतलब A के जगा भी 0 और B के जगा भी 0 A B तो integer होना चाहिए तो यहां पर integer ही है यह दोनों A B A के जगा 0 और B के जगा 0 तो यह भी इसका member हो जागा और यह सभी ring का भी member है R का ही member है क्योंकि R में जो है वो 2 by 2 order का matrix था जिसका element जो है वो integer था था तो element integer और 2 by 2 order का member है तो इसका सारा element जो है वो R का भी member होगा तो आई तो नस्यत रूप से एक R का subset हो जाएगा और यह non empty subset होगा क्योंकि यह सभी तो R का ही member है ना तो मैं यहां पर ऐसे लिख रहा हूं इसके बारे में कि देखिए since यहां पर एक कोई भी दिखा देते हैं कि कम से कम एक element i का है तो यहां पर 00 और यह second column में 00 element है तो यह तो i का member है क्योंकि यह सारा element जो है उसमें a और b के जगा 00 है यह भी इंटीजर हो गया और second column 0 है तो यह i का member हो गया तो therefore i is यह non empty subset एक तो non empty subset हो गया किसका non empty subset of R का subset हो गया अब इस i को left ideal दिखाना है तो left ideal दिखाने के लिए सबसे पहला काम हम लोग क्या करते हैं पहला condition दिखाना पड़ेगा तो first condition क्या है i का कोई भी दो element लेंगे और दिखा देंगे कि दोनों का difference भी i का member है अगर i का दो element लेकर के उसका difference भी i का member दिखा देते तो पहला condition तो satisfy हो जाएगा तो चलिए हम लोग यहाँ पर दो member लेते हैं तो i का दो member लेता है हम लोग क्या करते है let ऐसा लिखते हैं यहाँ पर a b 00 एक यह member है और दूसरा member c d 00 यह दो member क्योंकि i में तो matrix है two by two order का matrix है जिसका second column 0 है तो देखें यहाँ पर two by two order का matrix बनाएं और second column 0 और first column का जो element है वह integers होगा यह हम लोग माल लेते हैं आई का मेंबर यह दो element मालनी आई का जहां पर a b c d जो first column element a b और इसमें c d यह दोनों क्या अचारों क्या होगा a b c d यह जेड का मेंबर होगा integers का set होगा यह integers होगा अब चलिए यह दोनों का difference दिखा देंगे आई का मेंबर तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं इसके बारे में मैं लिख रहा हूं यहाँ पर कि यह दोनों का difference a b 00 first element था और second element क्या है c d 00 यह दोनों का difference क्या होगा matrix को जिस तरीके से subtract करते हैं उस तरीके से substitute कर लेते हैं यह लिखते हैं तो is element में इसको detached करेंगे तो a – me 9 0 subtract करेंगे तो यहाँ पर 0 फिर b – d आएगा यहाँ पर और यहाँ पर subtract करेंगे 0 – 0, 0 हो जाएगा यह निश्यत रुप से i का member होगा क्यों i का member होगा because हम लोग यहां पर लिखते है because a-c और b-d ये भी z का member है क्यों z का member हो गई है क्योंकि a, b, c, d ये सभी तो integers था ये z का member था तो दो integer का difference भी तो integer होता है a और c दोनों integer है तो दोनों का difference भी एक integer आएगा b और d का difference भी integer आएगा तो a-c और b-tb z का member है तो first column to z का member हो गया और second column 0 हो गया तो निस्यतुप से i का member हो जाएगा i में कैसा element था i में 2 बाइ 2 order का matrix था जिसका second column 0 था और first column integer था तो first column तो यहां integer आरहा and second column 0 आरहा इसलिए i का member हो जाएगा तो दो element i का लिए और दोनों का difference हम लोग दिखा दिए आई का member तो एक condition तो satisfy हो रहा है अब हम लोग next condition देखते हैं कि next condition कौन था ring का कोई भी member r लेते हैं और यहां i का कोई भी member a लेते हैं और दिखा देंगे left ideal दिखाना है तो r को left side से multiply करेंगे और a को बाद में रखेंगे तो r into a दिखा देंगे i का member अब यह कैसे दिखाते हैं दिखे second condition दिखाने के लिए ring का कोई भी member लेते हैं तो again let यहां पर हम लोग लिखते हैं again let एक हम लोग ring का member लेते हैं तो ring का कोई भी member ले सकते हैं ring में तो 2 by 2 order का matrix था p q r s यह हम लोग मान लेते हैं ring का member ध्यांदी जेगा ring में क्या था ring में जो है वो 2 by 2 order का matrix था तो कोई भी हम लोग 2 by 2 order का matrix ले लेते हैं लेकिन उसका element सभी क्या होना चाहिए इंटीजर्स होना चाहिए जहां पर हम लोग लिख देते हैं इसके बारे में कि वेर p q r और s यह सभी जो है वो इंटीजर्स जेड का member है तो यह ring का कोई में member लिए अब रिंग का एक member है तो मैं यहां पर लिख रहा हूं कि एंड कि ए बी जीरो जीरो यह आई का member लेनी है जहां पर कि ए और बी क्या होगा इंटीजर्स हो गई है यह दोनों जो है वह इंटीजर्स होगा अब क्या करना है रिंग के जो element है लिए हम लोग उसको आई के element के साथ multiply करेंगे और इसको लेप साइड में multiply करेंगे ना हम लोग लिखते हैं यह जो matrix है P Q R और S इसको हम लोग multiply करते हैं इसके साथ A 0 B 0 के साथ अब देखिए तो matrix multiplication हो गया जैसे आप लोग matrix को multiply करके हैं उसी तरीके से इसको multiply कर लिजे तो first row को first column से multiply करेंगे तो P को A से P into A फिर Q को B से plus Q into B फिर second row को second column से multiply करके यहाँ पर लिखना है तो P को 0 से multiply करेंगे जिरो हो जाएगा और Q को 0 से multiply करेंगे यह भी 0 हो जाएगा पी इंटु 0 आप ऐसा पूरा लिख भी सकते हैं यहाँ पर मैं लिख देता हूँ P into 0 plus Q into 0 फिर second row को first column से multiply करेंगे तो R into A plus S into B और फिर second row को second column से R into 0 R into 0 plus S into 0 अब देखिए यह क्या आ रहा है यहाँ पर तो आ गया P into A plus Q into B और 0 समयटी प्ला करने पर 0 यह भी 0 आ जाएगा तो यह complete 0 यहाँ पर R into A plus S into B और यहाँ पर भी complete 0 तो यह भी I का member हो जाएगा क्यों I का member होगा जरा समझे यह 2 by 2 order का matrix हो गया और साथ में P A Q B यह तो integer है ना देखिए यहाँ पर P है Q है यह integer है A और B integer है तो दो integer का product भी integer होता यह भी एक integer होगा और दो integer का समभी integer आजेगा तो यह जो है वो integer होगिया यह भी एक integer होगिया और स्केंद कॉलम 0 जीरो है देखिए फस्ट कॉलम में इंटीजर है और स्केंद कॉलम में 0 यह then two 2x2 order का matrix था जिसका first column integer था और second column zero element था तो यह i का member हो जाएगा मैं यहाँ पर लिख देता हूँ because क्यों ऐसा हो रहा है यहाँ पर because p into a plus q into b p into a plus q into b and r into a plus s into b यह दोनों क्या हो जाएगा z का member हो जाएगा तो देखे हम लोग left side multiply किये ring के element को और i को element को बाद में रखें तो i के element में अगर left side multiply कर देते ring के element से तो वो भी i का member हो गया तो हम लोग कह सकते हैं कि therefore i is a left ideal यह left ideal हो गया of ring r अब एक और काम करना है हम लोग को दिखाना है कि यह जो है वो right ideal नहीं होगा left ideal तो है लेकिन यह right ideal नहीं होगा तो चलिए अब उसको हम लोग दिखाते हैं लेकिन मैं यह बता देना चाहता हूं कि यह हमारा paid course का एक lecture है मैं कुछ courses को paid course के रूप में रखा हूं जिसको आप buy करके purchase करके पढ़ सकते हैं उसके लिए आपको एक apps download करना पड़ेगा ME classes आपको play store में मिल जाएगा आप वहाँ से इसको download कर सकते हैं और उसके बाद वहाँ पर ring theory का एक course बनाया हुआ है और उस course में ring theory का सारा lecture दिया हुआ है उसका PDF भी जो मैं अभी पढ़ा रहा हूं उसका PDF भी आपको वहाँ पर मि discount है लेकिन मैं अभी discount में दे रहा हूं 499 में जिसमें आपको 60 lecture मिलेगा और लगबग 30 minutes के आसपास का सभी lecture है कुछ कम या कुछ ज्यादा है और 60 lectures है लगबग 2000 minutes का वो पूरा course है तो आप वहाँ पर ME classes apps को download कर लें और उसको वहाँ पर पर सकते हैं मैं कुछ course को कुछ lecture को जो है वो YouTube पर free में डाल रहा हूं लेकिन यह एक paid course का एक lecture है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और दिखाएंगे कि हम लोग right ideal यह क्यों नहीं होगा अब देखिए हम लोग क्या करते हैं आई का जो member लिए थे ए बी 00 इसको पहले लिखते हैं और right side में multiply करते हैं रिंग के member से P, Q, R और S यह था रिंग का member अगर यह भी I का member आ गया तो यह right ideal भी हो जाएगा लेकिन अगर I का member नहीं आया तो right ideal नहीं होगा ring के member को right side में multiply करना है तो चलिए देखते हैं यह आता है या नहीं तो multiplication हम लोग करते हैं matrix multiplication हम लोग prest row को first cold कॉलं से multiply करते हैं तो a को पी से multiply करेंगे a into पी आएगा फिर झीरो को यहाँ पर म achievements करेंगे तो जिरो हो जाएगा उसको नहीं लिखते हैं फिर्ष फाइस्ट रोको शेरें कोलिम से मelles दिए इन्टुप्ला करते हैं A into Q यहाँ पर आएगा और फिर जीरोय को यहां पर मल्टिप्ला करेंगे जीरोओ जाएगा यह क्या हमेसा I का मिंबर हो सकता है किया यह तो डिपेंट करता है तो A और Q पर यहां पर सिकेंट कॉलम में 0 होना चाहिए तभी of सिकेंट कॉलम में हमेसा 0 आएगा यह सकता है जब A 0 हो जाया यदा Q 0 हो जाया या पर q 0 होना चाहिए तो जलाइ समझजे ए और भी तो यहां कोई भी इंटेजर करने हैं तो जरूररी नहीं है मान लेते हैं हम लोग a की जगह रख देते हैं यहां पर ऐसा जो Me畫िक मैं बनाया हूं यहां पर 230500 देते यह यहां पर हम लोग अख्रृते हैं P Q के जगा 2578 ले देते हैं अब क्या एक मुटिप्लाइ कर रहे हैं क्या स्केटिक मौलम जिरू आएगा Two A और Q दोनों को multiply करेंगा तो A के जगए ये है और Q के जगए ये है तो 2 into 5 10 हो जाएगा यहां तो 0 नहीं आएगा तो इसलिए इसका second column हमेशा 0 हो यह जरूरी नहीं है तो यह matrix जो आया है वो I का हो हमेशा वो जरूरी नहीं है कबी हो भी सकता है कब हो सकता है जब Q अगर 0 करतेयं यहां पर Q के जगए तो 0 हो सकता है तक Q 0 कर देया तब आ सकता है लेकिन हमेशा तो नहीं आएगा हमेशा अगर ये I का member हो तभी इसको right ideal करेंगे लेकिन हमेशा तो आ नहीं रहा है कुछ cases में आ सकता है लेकिन सभी cases में नहीं आ रहा है तो इसलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ इसके बारे में which may not be which may not in I यह I में हो यह जरूरी नहीं है यहाँ पर may not लिखा हुआ है मतलब हो भी सकता है लेकिन यह हमेशा हो यह जरूरी नहीं है तो जब ये हमेशा I का member नहीं होगा तो therefore I is not ये right ideal ये एक right ideal हो ये अब संभाव नहीं है क्योंकि हमेशा ये I का member नहीं होगा कुछ example भी लिख सकते हैं example के लोप में आप ऐसा बना लीजे माल लीजे 2, 3, 0, 0 ये किसका member है I का member है और यहां पर हम लोग बना लेते हैं 5, 7, 0, 3 ये किसका member बना है हम लोग ये R का member ले लिए हैं अब ये दोनों को multiply करके देखते हैं now क्या करना है I के member को पहले लिखना है और R के member को बाद में लिखना है right side लिखना R के member को और ये दोनों का product भी I का member आना चाहिए तो चलिए देखते हैं I का member आता है या नहीं multiply कीजे तो 2, 5, 10 हो गया और 2, 7, 10 यहां पर ये और ये multiply होगा तो 2, 5, 10 और ये 0 से multiply करेंगे 0 फिर ये और ये multiply होगा तो 2, 7, 14 और 0 को 3 से multiply करेंगे 0 फिर ये और ये multiply करना 3, 5, 15 और 0 को 0 से multiply करेंगे 0 फिर ये और ये multiply करना है तो यहाँ पर 21 आ जाएगा 3, 7, 21 और ये 0 ही आएगा यहाँ पर तो देखें ये तो अब I का member नहीं है not belongs to I तो example के रुप में आप ये भी लिख सकते हैं तो इसलिए आपका सकते हैं ये ना लिख करके आप ये भी लिख सकते हैं कि ये I का member ले लिए R का एक member ले लिए और दिखाती हैं कि दोनों का जो product है right side में अगर R को multiply करते हैं तो वो I का member नहीं आ रहा है तो therefore I is not ये right ideal I जो है वो एक right ideal नहीं हुग तो एक example हो गया ये एक ऐसा example है जिसमें से ये left ideal है लेकिन right ideal नहीं है तो आप ये चीज़ को धियान रखिएगा कि अगर कोई ideal है अगर वो left है तो ये जरूरी नहीं कि वो right ही हो अगर वो right है तो वो जरूरी नहीं है कि वो left ही हो हाँ कुछ ideal ऐसा हो सकता है कि वो left ideal भी हो जाए और right ideal भी हो जाए और अगर ring commutative होता है तब तो निस्य तरुप से left ideal और right ideal equal होता है चाहे वो left ideal ले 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 या right ideal दोनों same आएगा तो अगर commutative ring रहता है तब चलिए हम लोग कुछ example को और देखते हैं जो ideal का example होगा second example यह मैं ले रहा हूँ देखिए second question क्या है second example क्या है let r be a ring and l is a left ideal of r r कोई भी एक ring है और l जो है वो एक left ideal है यहाँ पर यह left ideal है ring r का दिखाना है so that the set lambda of l यह x set को denote करने का एक symbol है lambda of l और यह कैसा set है ring के वैसे सारे element का set है ताकि x into a equal to 0 4 all a belongs to l अगर l का कोई भी element लेते हैं तो x into a 0 आना चाहिए अगर ring का कोई भी element अगर इस condition को satisfy करता है तो वैसे सारे ring के element का जो set बनेगा उसी set को lambda l कर रहे हैं lambda of l और दिखाना है कि this is an ideal of r यह ideal दिखाना है जरा ध्यान दिजेगा क्यों सा set यहाँ पर हम लोग बना रहे हैं यह तो r एक ring हो गिया यह एक ring हो गिया और l जो है वो क्यों सा ideal है left ideal है किसका left ideal है left ideal of r अब यहाँ पर जो set बनाया जा रहा है जिसको इस तरीके से denote कर रहे हैं इसका और कुछ meaning नहीं है बस एक set को denote किया जा रहा इस तरीके से और कैसा set है ring का ही element का set बना रहे हैं यह ring का ही element है x belongs to r लेकिन कैसा element होगा ऐसा element होगा जो l के परतेक element के साथ किसी भी element के साथ multiply कर दें तो वह 0 होगा l का कोई भी member माल लेते हैं माल लेते हैं l का member a है तो x into a ब्राबर 0 आना चाहिए अगर l का दूसरा element b लेते हैं तो x into b भी 0 आना चाहिए मतलब यहां कहने का मतलब है कि x into a 0 होना चाहिए for all a belongs to a l के परतेक element के साथ किसी भी के साथ multiply करें x को तो वह 0 आना चाहिए अगर वैसा कोई ring का member है तो वैसे सारे element के collection को ही lambda of l कर रहे हैं यहां पर x into a equal to 0 for all a belongs to a क्या ऐसा कोई element मिलेगा जरा सोचिए जरा ध्यान दीजे कि कोई भी ring का एक ऐसा element मिलेगा जो l की किसी भी element के साथ multiply करने पर 0 आएगा देखे जीरो तो ring का member होता है जीरो element तो निस्यदरूप से होता है ring का member अब जीरो को multiply किजिए मतलब x के जगा हम लोग 0 ले रहे हैं तो यहां पर 0 को a के साथ multiply करेंगे equal to 0 आजएगा 0 को a के साथ multiply करने पर 0 आएगा for all a belongs to l के किसी भी element के साथ multiply कर देंगे तो 0 आएगा तो एक element 0 ring का है जो इस condition को satisfy कर रहा है तो 0 तो जरूर इसका member हो जाएगा उसी तरीके से और भी कोई दूसरा member हो सकता है तो जो जो member होगा जो इस condition को satisfy करता है वैसे सारे element का हम लोग collection बना लेते हैं और यह जो collection बनेगा इसको हम लोग इस set से denote करते हैं यहाँ पर solution में मैं लिख रहा हूं जरा समझेगा सबसे पहले तो यह जो set दिया हुआ है उसके बारे में हम लोग लिख जाते हैं we have lambda of n यहाँ पर collection दिया हुआ है this is the set of elements of r such that x into a equal to 0 for all a belongs to n यह तो find किया हुआ है इस तरीके से set we know that हम लोग यह तो जानते हैं कि 0 जो होता है 0 तो निश्यत रूपसर रिंग का मेंबर होता है and we have 0 जब आर का मेंबर है और 0 को किसी भी element के साथ multiply करने पर 0 होगा for all a belongs to n रिंग के किसी भी element का तो l जब ideal है यह ideal है तो l तो subset हो जाएगा यह left ideal था तो left ideal है तो यह मान लीजिए r है इसी का subset होगा इन तो इसका कोई भी element लेंगे तो वह तो रिंग का ही element होगा न तो रिंग के किसी भी element को अगर 0 से multiply करते हैं तो वह 0 आता है तो for all a belongs to l किसी भी element से अगर multiply करेंगे l के तो वह निश्यत रूपसे 0 आएगा तो यह जो 0 है इस condition को satisfy कर रहा है therefore 0 निश्यत रूपसे किस का member हो गया lambda of l का member हो गया implies lambda of l is non empty यह तो non empty हो गया first का ममलोग कर लिए अब इसको ideal दिखाना है तो ideal दिखाने के लिए दो condition दिखाना पड़ेगा first condition में दिखाना पड़ेगा कि इसका कोई भी अगर दो element माल लेते हैं कि x1 और x2 दो element इस collection का माल लेते हैं तो दिखाना पड़ेगा कि x1 मानस x2 भी इसी collection का एक member होगा इसे set का member होगा तो चलिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ देखिए let x1 x2 यह दो member माल लेंडा l का therefore जब यह दोनों member lambda l का है तो lambda l में अगर कोई भी element अगर x है तो x into a क्या होगा 0 for all a belongs to l किसी भी element में multiply करेंगे उसको x को a के साथ multiply करेंगे तो वो निश्यतुप से क्या होगा 0 होगा इस set में जितना भी element है उसको अगर a से multiply करेंगे जहां a कोई भी l का मेंबर है तो निश्यतुप से 0 होगा तो यह चुकि इस set का मेंबर है इसलिए x1 into a ब्राबर भी 0 होगा and x2 into a यह भी 0 होगा for all a belongs to a अब हम लोग दिखाएंगे कि यह दोनों का जो difference आएगा वह भी इसी का मेंबर होगा तो यह कैसे दिखाते हैं जिरा इसके बारे में समझे एक्स1-x2 को a से multiply करते हैं यह multiply करके देखते हैं कितना आएगा इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं x1 plus minus x2 और बाहर में क्या है यह plus into minus यहां पर हो जाए गाए अब यह जो है इसको आप ऐसे मेलिख सकते हैं अब डिस्टियूटिव लाह रिंग में में सैडिसपाय होता है यह सारा तो इसको अंदर मेडिव लाह जाएगा यहांपर x1 into a-x2 into a और से इसको अब देखे मैं यहां पर 9da equal to equal to x1 into a और यहाँ पर minus x2 into a क्यों हो जिरा समझें यह plus into minus x2 into a तो यहाँ पर minus आ जागा minus x2 into a हो जागा और x1 into a का भी भालो 0 है और x2 into a का भी भालो 0 है तो देखे x1 into a का भी भालो 0 है और x2 into a का भी भालो 0 है तो यह 0 आ गिया तो क्या हम लोग दिखा दिए हम लोग दिखा दिए कि x1-x2 into a equal to 0 जहां पर a कोई भी member होगा यहां तो a कोई भी member रख सकते हैं क्योंकि x1 equal to a 0 आ रहा है और x2 equal to a 0 आ रहा है यहां पर for all a belongs to l किसी भी l के member के लिए आ रहा है तो इसलिए यहां पर l है for all a belongs to l तो क्या हम लोग दिखा दिए हैं कि x1-x2 into a का भालो 0 इसका भालो 0 यह किसका भालो 0 आ रहा है देखें यहां पर x1-x2 into a का ही न भालो 0 आया है तो x1-x2 into a equal to 0 दिखा दिए for all a belongs to l क्या यह lambda l का member हो जागा therefore x1-x2 यह बिलॉंग करेगा lambda l में क्यों lambda l में बिलॉंग करेगा lambda l का क्या definition था lambda l में जो member था वो ring का member था ring का member था और कैसा member था टाकि x into a ब्रावर 0 आना चाहिए for all a belongs to in this condition को अगर satisfy कर रहा है तो उन्हें से तुप से लिम्डा l का member है तो क्या इस condition को satisfy कर रहा है x1-x2 में a से मल्टिप्ला कर रहे हैं मतलब x में a से मल्टिप्ला करने पर 0 आना चाहिए तो इसको a से मल्टिप्ला कर रहे है तो 0 आ रहा है for all a belongs to l तो इसी लिए यह जो element है वो किस का member हो जाएगा इसी लिम्डा l का member हो जाएगा और यह है कहां का ring का member क्योंकि यह दोनों तो ring का member था x1 और x2 तो दोनों का difference भी एक ring का member होगा तो x1-x2 जो है वह एक ऐसा ring का member हो गया जो इस condition को satisfy कर रहा है इसे लिए लिम्डा l का member हो गया तो first condition ideal के लिए satisfy हो गया अब second condition ideal के लिए जो दिखाना है उसके लिए हम लोग देखे क्या करते हैं यहां पर लिखते हैं let x belongs to lambda l x जो है वह माल लेते हैं कि lambda l का member है जब यह lambda l का member है तो therefore x into a निस्वत रूप से 0 होगा for all a belongs to r रिंग के कि यहां l होगा l के किसी भी member के लिए अगर इसको multiply करेंगे तो 0 होगा क्योंकि lambda l का member lambda l का यह ही definition है अब ज़रा समझिए let r be any element यह कोई भी एक element है किसका element है any element of ring का कोई भी element है अब देखिए इसको दिखाना है ideal तो यह ideal के element को लिए है और यह ring का किसी भी element को लिए हुए है अब ring के element को left side मुटिप्ला करेंगे वो भी दिखा देंगे इसका member मतलब r into x भी दिखा देंगे इसका member तो देखिए r into x इसका member कब होगा अगर इसको a से multiply करें तो 0 आना चाहिए 4 all a belongs to a अगर यह condition satisfy करें यह दोनों का multiplication 0 आ जाए तो यह निस्यतुप से lambda l का member हो जाएगा तो हम लोग निकालते हैं देखते हैं 0 आता है यानी r into x into a निकालते हैं देखें यहां पर associative law satisfy होता है यह सभी दिखांगा member है तो यह associative law satisfy होगा तो आर को हम लोग बाहर कर देते हैं x into a को पहले लिखते हैं एक bracket में अब x into a का value 0 है तो 0 से multiply करेंगे तो यह 0 आ जाएगा for all a belongs to n तो इसका मतलब left ideal हो गया और फिर x in sorry यह left ideal नहीं यह जब सभी a के लिए यह 0 आ रहा है तो निशित रुप से r into x किसका member आ जाएगा r into x जो है वो lambda l का member आ जाएगा lambda l के जो element का definition था वो satisfy कर रहा है यहाँ पर वैसा ही element था जिसको a के साथ multiply करने पर 0 आना चाहिए अगर a के साथ multiply कर दें पर तेक a के साथ l के किसी भी a के साथ multiply कर देते हैं तो 0 आना चाहिए तो यहाँ तो हो रहा है तो इसलिए यह lambda l का member हो जाएगा और यह जब lambda l का member हो गया तो इसका मतलब यहाँ पर इसका कोई भी एक element लिये R का कोई भी एक ring का member ले लिये अब left side में ring के member को multiply किये और यह इसका member आ गया तो therefore lambda L is यह left ideal यह left ideal हो गया किसका हो गया R का फिर आगे हम लोग दिखाएंगे ultra यह R को बाद में रखेंगे तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं now X into A R into A निकालते हैं X into R into A तो इसको associative loss है R into A ऐसा लिख सकते हैं अब जिरा समझे R जो है वो ring का member है और A किस का member है A जो है वो L का member है यहाँ पर लिखे है न A जो है वो L का member है तो L है क्या? L तो left ideal है तो यहाँ देखिए R ring का member है A L का member है implies और यह L जो है वो left ideal है तो left ideal होने के कारण left side में अगर R को multiply कर दें तो यह निस्ट उप से क्या हो जाएगा? वो भी L का member आएगा यह L का member आजएगा यह L का member होगा है अब जिरा समझे यह L का member हो गया और X जो है वो किसका member है? X तो यहाँ पर lambda L का member है तो lambda L के किसी भी member को L के member के साथ multiply करने पर क्या होता है? L के किसी भी member के साथ multiply करने इसके member को तो वो तो 0 होता है यहाँ पर देखिएगा यह lambda L का member यहाँ रखना है और यहाँ जो रखना है वो L का मेंबर रखना है तो दोनों का product 0 होता है तो यह X चुकि लेमडा L का मेंबर है और यह L का मेंबर है तो दोनों का जो product है वो निश्यतरूप से 0 हो जाएगा यहाँ पर R A L का मेंबर हो गया और X जो है वो हो गया lambda l का member तो दोनों का product 0 हो जाएगा तो देखिए यहाँ पर इसका भी product 0 आगया x into r into e equal to 0 आगया for all e belongs to l तो निस्यत रुप से x into r किसका member हो जाएगा lambda l का क्यों lambda l का member होगा lambda l का यह definition है कि lambda l का कोई भी अगर member लेते हैं तो वो जो member होगा वो निस्यत रुप से इस condition को satisfy करना चाहिए कि इसको अगर हम लोग l के किसी भी element के साथ multiply कर देंगे तो वो 0 आना चाहिए तो l के किसी भी element के साथ multiply करने पर 0 आ रहा है तो इसलिए lambda l का member हो गया तो therefore आप जड़ा समझे यह right ideal भी हो गया क्यों right ideal हो गया क्योंकि इसी का एक element x लिए है और r हम लोग ring का कोई भी element लिए है और right side में ring के element को multiply किया है तो वो 0 आ गया तो therefore lambda l is also यह right ideal एक right ideal भी हो गया right ideal of r जब right ideal भी हो गया left ideal भी हो गया तो हम लोग का सकते हैं कि lambda l is an ideal of r यह ideal हो गया r का तो अभे तक हम लोग जो काम के हैं वो क्या है lambda l जो है वो ऐसा ring का element होता था इसमें ऐसा ring का element होता था जिसको किसी भी a से multiply कर दें तो वो 0 होता था for all a belongs to no sorry for all a belongs to n यहाँ l होगा lambda l में ring का ही member आता था और ऐसा member होता था कि x into a ब्राबर 0 for all a belongs to n तो यहाँ पर जड़ा देखिए lambda l का हम लोग x एक member लिए और दिखा दिए कि r into x जो है वो 0 आ रहा है r into x into a 0 आ रहा है a को किसी के कोई भी अगर a लेते हैं l का और उसको multiply करते हैं इसके साथ तो 0 आ रहा है तो निश्यत रुप से rx किसका member हो जाएगा lambda l का क्योंकि इस condition को satisfy कर रहा है यहाँ x के बदले rx है तो rx भी किसका member हो जाएगा lambda का और rx जब lambda का member हो गया तो यह left ideal हो गया उसी तरीके से दिखा दिया है xr भी lambda का member है तो यह right ideal हो गया तो right ideal और left ideal दोनों हो गया तो इसलिए इसको हम लोग क्या कर सकते हैं ideal कर सकते हैं तो यह दूसरा example हुआ ideal का यहां पर जो मैं example बताया हूं वहां पर left और right ideal दोनों हैं और इसके पहले मैं जो example बताया था वो सिर्फ left ideal था right ideal नहीं था तो इस तरीके से कुछ example आपके book में भी होगा आप उसको भी देख सकते हैं तो आज इस video में बस यहीं तक मिलते हैं next video में इस video को देखने के लिए ब